हेलो एवरीवन, आज मैं आपको wall हैंगिंग बनाना सिखाऊंगी। इसके लिए मैंने कार्डबोर्ड से ये तेईस सेंटीमीटर का सर्कल कट कर लिया है। अब इसको सबसे पहले इसके जो ये एजेस हैं इसको कवर करेंगे। इसके लिए मैंने ये मास्किंग टेप ली है और इससे हम इसको कवर करेंगे। ये इस तरह से छोटे पीसेस कट कर लेंगे जिससे कि इसमें सिलवेट ना आए, ये अच्छे से हो जाए। इसी तरह पूरे सर्कल को हम कवर कर लेंगे। ये मैंने चारों तरफ इसके टेप लगा दी है। अब इसके ऊपर करेंगे हम ब्लैक एक्रेलिक कलर। ये देखिए ब्लैक कलर हो गया है इस पे। अब इसे साइड पे रखेंगे और एक लेंगे ये वाइट कलर का चार्ट पेपर। अब इसके ऊपर लगाएंगे हम एल्यूमिनियम फॉइल पेपर। इसको इसके ऊपर चढ़ा देंगे। उससे पहले इसके ऊपर लगाएंगे फेविकोल, जिसे ये अच्छे से पेस्ट हो जाए। ये इसके ऊपर हम पेस्ट कर देंगे। अब इसे इसके ऊपर पेस्ट करने के बाद इस तरह से फैदर की शेप कट कर लेंगे और स्टेंसिल रेडी कर लेंगे। अब ये स्टेंसिल मैंने रेडी किया है, ये किया है फोर इंच का, ये देखिए फोर इंच का रेडी किया है और ये मैंने फाइव इंच का रेडी किया है। इस तरह से ये दो स्टेंसिल रेडी करने के बाद अब हम इसे यहाँ पर रखेंगे और इसी शेप का ड्रॉ करके इसे हम कट कर लेंगे। इस तरह से शेप रेडी कट कर लेंगे, ट्वेंटी इसकी और ट्वेंटी इस वाले की, छोटे वाले की, और ट्वेंटी ये फाइव इंच वाले की, दोनों की हम ट्वेंटी ट्वेंटी शेप्स निकाल लेंगे इसके अंदर से। ये देखिए मैंने five inch and four inch की ये शेप्स फैदर की कटिंग कर ली है। अब हम इसे इसके ऊपर लगाएंगे। पहले इस तरह से इसे सबको इस तरह से अरेंज कर लेंगे और फिर वन बाय वन ग्लू लगाते हुए इसको पेस्ट करते जाएंगे। इस तरह से मैंने ये रख दिया है। अब इसे वन बाय वन इस तरह से पेस्ट करते जाएंगे। इसके ऊपर मैं फेविक्विक लगा रही हूँ और इसे यहाँ पर इस तरह से पेस्ट कर देंगे। ये फेविकोल फेविक्विक लगाने से पेस्ट नहीं हो पा रहा था अच्छे से, इसलिए मैं इसके ऊपर अब फेविकोल लगा रही हूँ। फेविकोल लगाने से ये पेस्ट हो रहा है। ब्रश की हेल्प से एक लंबी सी स्ट्रिप बना देंगे और इसको यहाँ पर इस तरह से पेस्ट करते जाएंगे। ये फैदर की कटिंग जब की थी तो मैंने इसको थोड़ा सा इस तरह से फोल्ड कर दिया था, जिससे हमें यहाँ पर एक लाइन सी मिल गई है, जिससे इसको पेस्ट भी आराम से किया जा रहा है और ये इसकी इस तरह से शेप भी रेडी हो रही है। थ्री डी लुक आ रहा है इससे। इसी तरह से हम ये पूरे पेस्ट करते जाएंगे और इसके अंदर की साइड हम ये छोटे वाले पेस्ट करेंगे। इसको करने के लिए इसी तरह से हम फेविकोल लगाकर इसको यहाँ पर अंदर की साइड पेस्ट कर देंगे।
यहाँ पर नीचे नीचे लगाया जाएगा, ऊपर लगाने की नीड नहीं है। यहाँ पर इस तरह से इसको यहाँ पर सेट करते जाएंगे। ये देखिए, ये मैंने सभी लगा दिए हैं। ये बड़े पीसेस जो फाइव इंच के थे वो लगे हैं ट्वेंटी, और जो ये छोटे स्मॉल वाले हैं फोर इंच के ये लगे हैं फोर्टीन। और अब इसके अंदर जो ये स्पेस दिख रहा है यहाँ पर मैं एक कार्डबोर्ड का सर्कल कट करके इसके ऊपर मैं लगाऊंगी ये फॉइल पेपर और इसे मैं यहाँ पर पेस्ट करूँगी। ये देखिए, ये हमारा वॉल हैंगिंग रेडी हो गया है। इसके बैक साइड में एक थ्रेड लगाकर इसको हम हैंग कर लेंगे wall पर। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक एंड शेयर कीजिएगा।